तो भाई लोगों, जैसा कि आपको थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि मैं जा रहा हूँ कुंभ, और मेरे साथ है मेरी फैमिली। मम्मी हाय बोल दो, हाय। पापा जी और जीजा जी अभी ड्राइव कर रहे हैं।
हेलो,
तो हम लोग निकल पड़े हैं कुंभ के लिए। तो चलिए चलते हैं और
जा यहाँ भी सकते थे।
दिखाते हैं आपको कुंभ मेला कैसा लगा आपकी बार। सुनने में तो काफ़ी तारीफें आ रही हैं आपकी बार। चलिए देखते हैं। ओके, तो अराउंड 126 किलोमीटर के बाद हमने लिया है पहला स्टॉप yamuna expressway पे। और यार मुझे बहुत नींद आ रही है, 2 दिन से ठीक से सोया नहीं। रात भी मैं 2 बजे सोया था और 4 बजे उठ गया। फिर नहा धो के हम लोग 5:15 बजे निकल गए थे। तो अब मैं जाने वाला हूँ बैक सीट पे थोड़ी सी नींद लेने के लिए। और ये मैं इसलिए ऐसे कर रहा हूँ because मुझे लग रही है ठंड। सुबह जब निकले थे उस टाइम इतनी ठंड नहीं लग रही थी, बट यहाँ पर थोड़ा ओपन है सारा एरिया, तो इसलिए ठंड काफ़ी है जो कि अब फील हो रही है। और मुझे अब लग रहा है कि ये सही डिसीज़न था कि मैंने जैकेट कैरी की अपने साथ, अदरवाइज़ मैं भी हाफ टी शर्ट में आने वाला था। Wise decision. अभी हम आ गए हैं agra lucknow expressway पे और अभी हम बीच में हैं इसमें। ये देखिए, ये सीधा जा रहा है लखनऊ के लिए और ये नीचे ऐसे घूम के आप जो देख रहे हैं ये आ रहा है, ये फिर नीचे से होके ऐसे इटावा के लिए चली जा रही है। तो अगर यहाँ से हमें जाना है अभी प्रयागराज, इलाहाबाद, अब प्रयागराज, तो दो रास्ते हैं। आप इटावा होके वाया KANPUR जा सकते हो और सीधे लखनऊ जाके वहाँ से भी आ सकते हो। लखनऊ वाला लगभग 35 किलोमीटर एक्स्ट्रा पड़ेगा आपको, ज़्यादा पड़ेगा। और इटावा वाला यहाँ से लगभग 395 किलोमीटर दिखा रहा है। यहाँ से इटावा KANPUR होते हुए लगभग 395 किलोमीटर है इस पॉइंट से। और लखनऊ होते हुए अगर जाते हैं तो 435 किलोमीटर, लगभग 40 किलोमीटर का डिफरेंस है वाया लखनऊ और वाया KANPUR जाने में। हम तो KANPUR होके जा रहे हैं, देखते हैं कैसा पड़ता है। काफ़ी अच्छा हाईवे बनाया है इन्होंने, लेकिन एक प्रॉब्लम है इस हाईवे में, कहीं पर भी अभी तक इसमें एक भी रेस्ट रूम या कोई भी किसी तरीके की एक शॉप तक नहीं है, पानी की बोतल तक नहीं मिलेगी आपको।
बाकी रोड काफ़ी अच्छी है, हाईवे काफ़ी अच्छा है, बट हाँ कहीं पर भी ना कोई टॉयलेट है, ना कोई एक पानी की बोतल भी आपको मिलेगी नहीं, तो बस यही है। फिर टोल टैक्स, एक तो यार हमें ना टोल टैक्स ने बहुत परेशान कर दिया, हर आधे घंटे बाद एक टोल टैक्स। तो जी हम पहुंच गए मलवा, और यहाँ पर सोहन पेड़ा, मोहन पेड़ा, पेड़े पेड़े, जितने मर्जी पेड़े खाओ। तो हम यहाँ पर अभी ज़रा एक टी ब्रेक लेते हैं, उसके बाद चलते हैं फिर आगे। तो यहाँ पर है सोहन पेड़ा, वहाँ पर है मोहन पेड़ा। मोहन पेड़ा काफ़ी फेमस है यहाँ पे। मोहन पेड़ा वालों का पूरा प्लांट है, काफ़ी अच्छा प्लांट है, इसमें वो काफ़ी हाइजेनिक तरीके से अपने पेड़े बनाते हैं। तो देखेंगे चल के, अगर अभी तो हम नहीं है इतना टाइम, वापसी में देखेंगे वहाँ पर कैसे पूरे प्लांट में काम होता है। तो अगर टाइम मिला तो ज़रूर दिखाऊंगा मैं आप लोगों को। अभी यहाँ सोहन पेड़े का मज़ा लेते हैं। और इसी के साथ प्रयागराज में हमने एंट्री कर ली है। और अभी सुनने में आया कि कल modi जी का प्रोग्राम है, तो शायद आउटसाइडर व्हीकल्स जो हैं वो अलाउड नहीं होंगे सिटी के अंदर। बाकी ट्राई करके देखते हैं। भीड़ काफ़ी होने वाली है और टेंट तो लोग बता रहे हैं कि मुश्किल ही मिलेगा, सिटी में ही कहीं रुकना पड़ेगा। Let's see, चलिए चलते हैं। और फाइनली पहुंच गए हैं हम प्रयागराज में। ये मैं खड़ा हूँ, मेरे चारों तरफ देख सकते हैं दूर दूर तक कुंभ का मेले का ही नज़ारा है। और यहाँ पर थोड़ा सा अभी जो मुझे फेस हुई है प्रॉब्लम वो ये है कि पार्किंग तो मिल गई है, बट यहाँ पर टेंट नहीं मिलेगा, बहुत मुश्किल है टेंट मिलना। और रैन बसेरे मैं आपको दिखाऊंगा अभी, तो वहाँ पर वैसे इंतज़ाम अच्छे हैं, बट मैं फैमिली के साथ हूँ तो शायद ना रुक पाऊँ वहाँ पर। होटल्स के लिए बाहर की तरफ मुझे जाना पड़ेगा।
वो सामने रोड है और रोड के पीछे की तरफ मुझे होटल के लिए जाना पड़ेगा। तो अब जाते हैं वहीं पे होटल के लिए, ट्राई करते हैं। बाकी सुविधाएं देख देख के तो लग रहा है कि काफ़ी कुछ इन्होंने शॉर्ट आउट कर दिया है। टॉयलेट्स जगह जगह बना रखे हैं इन्होंने, बहुत सारे टॉयलेट्स बना रखे हैं, बहुत बड़ी पार्किंग है, कई सारी 3 रैन बसेरे हैं जिसमें कि केवल 100 रुपये दे के आप लोग रात भर के लिए रह सकते हो, जिसमें रात भर के लिए 24 घंटे के लिए रह सकते हो, जिसमें आपको फोल्डिंग गद्दा तकिया मिलेगा, कंबल नहीं मिलेगा। और ये देखिए कितने सारे इन्होंने यहाँ पे, ये दिख रहे हैं आपको, ये कितने सारे टॉयलेट्स लाइन से लगा के बनाए हुए हैं। काफ़ी अच्छी व्यवस्था है।
इधर दिखाओ टॉयलेट ये।
हाँ ये रहे कितने सारे टॉयलेट्स लाइन से। तो चलिए अब मैं सॉर्ट आउट कर लूँ ज़रा अपना होटल और फिर कंटिन्यू करता हूँ ब्लॉग।
इधर देखिए आते यहीं से निकल।
अजीब मुसीबत है यार, ये लोग कह रहे हैं दिन में बोट बंद हो जाएंगे, अभी modi जी आ रहे हैं। कहने के लिए कि भाई 60 रुपये फिक्स किराया है, फिक्स किराया, ये बैठा ही नहीं रहे हैं किसी को।
2000 लगेगा 4 आदमी स्पेशल।
कितना
हाँ अरे चलो बैठो।
आ रही है और सबकी कंप्लेंट करूंगा मैं अगर तुम लोग इस तरीके से करोगे तो।
कह तो रहे हैं 20-22 फुट पानी है और।
गहरी ज़्यादा है।